हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। नकली नोट छपाई गिरोह के तार जालोर से जुड़े, नकली नोट और उसके उपकरण जब्त। जालोर शहर के पास स्थित कॉम्प्लेक्स में पाली सदर थाने की ओर से नकली नोट छापने के मामले में छापामार कार्रवाई की गई। बताया जा रहा है कि पुलिस को कार्रवाई के दौरान कॉम्प्लेक्स से नकली नोट छापने के सामान मिले हैं, साथ ही बड़ी तादाद में नकली नोट भी बरामद किया गया है। हालांकि इस मामले में पाली सदर पुलिस कार्यवाही कर रही है, लेकिन कुल मिलाकर इस पूरे मामले के तार सादड़ी से जुड़े हैं। छब्बीस जून को सादड़ी पुलिस ने नकली नोट के मामले में दो युवकों को गिरफ्तार कर उनके कब्जे से सौ रुपए के अस्सी नकली नोट बरामद किए थे। आरोपी दिनेश मेघवाल और लतीफ़ शाह सादड़ी के ही रहने वाले हैं। पूछताछ में दोनों ने बताया था कि उन्होंने सादड़ी से एक व्यक्ति से नकली नोट की ये खेप ली थी। पुलिस नकली नोट सप्लायर की तलाश कर रही है। सादड़ी के पुलिस अधिकारी मूल सिंह ने बताया कि उन्होंने ये मामला पाली सदर पुलिस को सौंप दिया है। हालांकि अब तक पुलिस ने इस रकम का खुलासा नहीं किया है, लेकिन सूत्रों का मानना है कि ये राशि बड़ी है और फिलहाल पुलिस नोटों की गिनती कर रही है। इसके बाद पुलिस ही इसकी पुष्टि करेगी। जालोर से जागरूक टीवी की रिपोर्ट।